सबई सुनवे बारन को सरोजा शिल्पी की राम राम। बहन ग्राम लक्ष्मी कार्यक्रम में आयोजित ई कवित्री गोष्ठी में आप सबको स्वागत करत हैं। बहनों, आज की जा गोष्ठी पक्षियन को संरक्षण विषय पे आधारित है और ई गोष्ठी में भाग लेवे बारी कवित्रियन को हम आपसे परिचय करा दें। हमारे संगे हैं श्रीमती आशा श्रीवास्तव बहन, श्रीमती गीता दुबे बहन और हम सरोजा शिल्पी।
राम राम।
तो बहनों, नए साल में फिर मिलो करबे खो बतकाओ, नए साल में फिर मिलो करबे खो बतकाओ, गीद चील मैना सहित पक्षी सबई बचाओ। जा सृष्टि है सबई की, जा सृष्टि है सबई की, सबको है अधिकार, गुइया इनके हैं बड़े, हम सब पे उपकार।
बहुत।
और उपकार कैसे हैं जे आगे रचनन में आपको पतो लग है।
का बात है,
तो बहनों, काय ना अब ई गोष्ठी को श्री गणेश करो जाए और सबसे पहले हम आमंत्रित करत हैं श्रीमती गीता दुबे बहन को। तो बहन, आप श्रोताओं को का सुना रही?
हाँ बहन, तो हम अपने श्रोताओं को बहनन भंजन को यह रचना कविता पक्षियन के ऊपर लेके आए हैं कि संसार में पेड़ पौधा कट रहे, पक्षी ना रहे हैं तो अपनों भी संसार सूनो रहे।
सही है,
अपन लोग भी पक्षी के बगैर कितनी प्रेम होत पक्षियन में, कितनी चीजें, कितनी
बिल्कुल
सांची कह रहे हैं।
आकाश में उड़ रहा है, अपन को कितनी प्रेरणा दे रहा है। इनका संरक्षण करना अपन लोगों को बहुत जरूरी है।
सही बात है। हाँ, तो स्वागत है बहन, सुना है।
जी सुनो बहन, कि जितने पक्षी हैं ये जग में, कि जितने पंछी हैं ये जग में, कि सबको हमें बचाने हैं, कि सबको हमें बचाने हैं, समझने और समझाने हैं, कि समझने और समझाने हैं।
बहुत बढ़िया बहन,
कहाँ गए गिद्ध समझ नहीं पा रहे, कि कहाँ गए गिद्ध समझ नहीं पा रहे, वो लाखन पंछी हमें दिखा रहे, लाखन पक्षी नहीं दिखा रहे, वो सब पक्षी कम होते जा रहे, कि सब पंछी कम होते जा रहे, कि जन जागरण चलाने हैं, कि जन जागरण चलाने हैं, समझने और समझाने हैं, कि बहन समझने और समझाने हैं, कि गल गल डोको कागा आ रहे, गल गल डोको
बहुत बढ़िया दिखा रहे, बहुत बढ़िया, सही कही, बिल्कुल सही कही बहन।
हाँ सही है,
कागा आ रहे, जे पशुअन को सुख पहुँचा रहे, कि जे पशुअन को सुख पहुँचा रहे, वो पेट कान की किल्ली खा रहे, कि पेट
हाँ सही भैया, सही कही बहन,
बहुत ही सही,
कान की किल्ली खा रहे, कि इनको हमें बचाने हैं, कि इनको हमें बचाने हैं, समझने और समझाने हैं, कि समझने और समझाने हैं।
बहुत बढ़िया,
और जे देवतन को लगते हैं प्यारे, कि जे पंछी देवतन को लगते हैं प्यारे, मोर गरुड़ और कागा न्यारे, कि मोर गरुड़ और कागा न्यारे, खेतन बगला लगते हैं प्यारे, खेतन बगला लगते हैं प्यारे, कि इनको नहीं सताने हैं,
सही कही बहन, बहुत बढ़िया,
बहुत
बिल्कुल सही कही बहन
कि
सही बात कही आपने।
आपने।
इनको नहीं सताने हैं, समझने और समझाने हैं।
हाँ,
जितने पंछी हैं ई जग में, कि सबको हमें बचाने हैं, समझने और समझाने हैं। गांव शहर में उड़े उड़े आवे, गांव शहर में उड़े उड़े आवे, हर खेत में शोर मचावे, के हर खेत में शोर मचावे, के आसमान में खेलन जावे, आसमान में खेलन जावे।
हाँ बिल्कुल सही बहन,
वो सबसे हाथ जोड़ कहें गीता, सबसे हाथ जोड़ कहें गीता, के इनके संगे राने
बहुत ही
बहुत बढ़िया बहन।
हैं, के इनके संगे राने हैं, समझने और समझाने हैं, कि समझने और समझाने हैं।
बहुत ही सही कह रही है।
जितने पक्षी हैं ई जग में, जितने पंछी हैं ई जग में, कि सबको हमें बचाने हैं, समझने और समझाने हैं, कि समझने और समझाने हैं।
मैं क्या बात है, बहुत अच्छी।
गीता बहन, आपने बहुत ही अच्छी रचना सुनाई, ई के लाने आपको बहुत बहुत धन्यवाद, बधाई। बहन आपने बिल्कुल सही कही कि हमारे देवी देवता भी हमें संदेशों देते हैं कि उन्हें पक्षियन को हम लोग प्यार करें, उन्हें पालें, है ना।
बिल्कुल ठीक कह रही बहन आप,
बहुत सही है।
और अब बहन हम चलत हैं श्रीमती आशा श्रीवास्तव बहन के पास। बहन आप श्रोताओं को का सुना रही?
बहन हम अपने लाने पक्षियों के लाने ले आए हैं कि हरे भरे पेड़ बचे हैं, जब ही तो पक्षी बचे।
हाँ
तो पक्षियों को बचावे के लाने हमारी एक मुहिम चल रही है कि भैया पहले धरती को बचा लो फिर पक्षियों को बचा लो।
बिल्कुल सही है,
जब पेड़ बचाए हो तो पक्षी बचे, पक्षियों को बचा लो।
बिल्कुल बहन।
ये कविता का शीर्षक है हमारा और हम अब सुना रहे हैं आपको कविता।
हाँ सुनाओ बहन, और सुनाओ बहन।
धरा को बचा लो अपने पंछी को बचाए लो, धरा को बचाए लो अपने पंछी को बचाए लो, पेड़ को बचा लो भैया पेड़ को बचाए लो, पेड़ को बचाए
बहुत बढ़िया,
बिल्कुल ठीक कह रही बहन, बिल्कुल ठीक,
लो। हरे भरे जब पेड़ कटेंगे कहाँ रहेंगे पंछी, हरे भरे जब पेड़ कटेंगे कहाँ रहेंगे पंछी।
बिल्कुल सही कही बहन,
सूने बन और सूनी मड़ैया, सूने बन और सूनी मड़ैया, सूने घर की कोनिया, सूने घर की कोनिया।
बहुत बढ़िया,
बिल्कुल सही कह रही बहन आप, बहुत बढ़िया।
घोंसला बना लो भैया घोंसला बनाए लो, घोंसला बनाए लो। पंछी को बचा लो भैया पेड़ को बचाए लो। आगे कह रहे हैं,
बिल्कुल सही बहन।
हाँ
हाँ स्वागत है।
अंधाधुंध पेड़ कटे हैं बह जे है जा माटी सबरी। जब पेड़ काटन लगे
हाँ बिल्कुल ठीक
आओ आओ,
हैं तो माटी कहाँ से रोके।
कह रही बहन आप, और क्या सही है,
सही है,
सो अंधाधुंध जब पेड़ काटे हो बह जे है जा माटी सबरी। रेत सोख ले है सब पानी कहाँ से पानी पीहो, रेत सोख ले है सब पानी कहाँ से पानी पीहो।
सही है,
अरे नदिया बचा लो अपनी नदिया बचा लो, पंछी को बचा लो अपने पंछी को बचा लो।
बहुत बढ़िया,
और आगे कह रहे हैं, पेड़ काट के सड़कें बन गई पंछी उड़ गए जंगल में। सबरे पेड़ कट गए हैं तो अब पंछी
सही है,
बहुत खूब है,
कहाँ रहे हैं। सो पेड़ काट के सड़कें बन गई पंछी उड़ गए जंगल में। कहाँ बसेरा डाले अपनो पेड़ बचे ने कानन में, पेड़ बचे ने कानन में।
सही है। कानन में
बिल्कुल ठीक कह रही बहन आप,
गौरैया बचा लो भैया गौरैया बचा लो, गौरैया बचा लो भैया गौरैया बचा लो।
बहुत बढ़िया बहन,
पंछी को बचा लो अपने धरा को बचा लो। आगे बात बोल रहे हैं, याद करो जब आंगन भीतर है, पहले की याद करो, याद करो जब आंगन भीतर चिड़िया चुगती दाना पानी, चिड़िया चुगती दाना पानी, बच्चे हरस हरस के करते उनसे छेड़ा खानी।
हाँ, स्वागत है। हाँ हाँ, सही है।
पहले अंगना में गेहूं चना की दाल सब सुखाते रहते, बच्चे हरस हरस कर करते उनसे छेड़ा खानी।
हाँ हाँ,
फुर्र फुर्र कर उड़ जाती थी ची ची करती चिड़िया, फुर्र फुर्र कर उड़ जाती थी ची ची करती चिड़िया। अरे कोयलिया बचा लो अपनी कोयलिया बचा लो, गौरैया बचा लो अपनी गौरैया बचा लो, धरा को बचा लो अपने पंछी को बचा लो।
बहुत बढ़िया आपने रचना सुनाई और इतनी अच्छी रचना के लाने आपको बहुत बहुत बधाई, धन्यवाद। देखो बहन, सही बात है, जब पुरानो अपनो बचपन याद आउत है कि अम्मा जब उठती तो सबसे पहले वे रसोई में से एक मुट्ठी चावल लेके और आंगन में डालती हैं और पानी सकोरा में रोज नौ पानी भरती और वे चुनती, यही से उनको पालन हो तो एक संरक्षण हो तो है ना बहन।
जी हाँ, और चिड़ैयों को में डाल देती हैं, नौ पानी भर के रखती चुनन चुन। हाँ, और रोज आ जाती थी खेल भी अंगना में, ध्यान रखने हैं।
हाँ, और आज भी अपन को जा बात ध्यान रखने हैं।
हाँ, और अब हम आप सरोजा शिल्पी से दरखास्त करते हैं कि वे अपनी एक अच्छी सी kavita सुनाएं, हमारे जैसे हम लोग कर रहे हैं वे अपनी kavita में भाव ले आए।
बिल्कुल आशा बहन, अब आप और की रचना सुन के हमें भी लगो के जरूर कछु सुनाना चाहिए अपनी बहनन को।
और ठीक है बहन, और क्या लगाई चाहिए।
तो बहन, हमारी जो पहली रचना है वह मनुष्य की तृष्णा पे है। उनकी इतनी तृष्णा बढ़ गई है कि
अच्छा अच्छा, हाँ
हाँ,
जिते बोरत तो ऊपे तो उन्होंने अधिकार जमाई लो और जंगलन में पेड़न पे सब जगह घुस गए है ना, और उनके का दुष्परिणाम निकले हैं वो ही रचना में हमने प्रस्तुत करो है।
हाँ, सब पे अधिकार जमा लो। हाँ हाँ हाँ, चलो स्वागत है शिल्पी जी आपको।
अंधाधुंध वृक्षा काटे और पर्यावरण बिगारो, अंधाधुंध वृक्षा काटे और पर्यावरण बिगारो, नीड़ गौरैया को उजार के घर से हुए निकारो।
वाह वाह, सही है,
सही कह रही बहन आप।
महल अटारी ठाड़े कर दे अंगना कहूँ बिलाने, महल अटारी ठाड़े कर दे अंगना कहूँ बिलाने, नीम बिहिया मन के बिरछन खोलो नहीं ठिकाने।
क्या बात है, बात है,
मिट्ठू के ते बैठवे गुइया, मिट्ठू के ते बैठवे गुइया, ऊ कोठिया बिगारो।
नीड़ गौरैया को उजार के घर से हुए निकारो।
निकाल दो, सांची कह रही हो।
सांची कह रही बहन आप, बिल्कुल सांची सांची कह नहीं माना।
हाँ
और बहन आगे देखें कि भूखे प्यासे बिलखत पंछी दानों को न डारे।
हाँ
भूखे प्यासे बिलखत पंछी दानों को न डारे।
सांची कह रही हो। हाँ
दुखे शिकारी मौका पाके जान से उनको मारे।
मारे, बिल्कुल ऐसे ही हो रहा है।
बिल्कुल ठीक है बहन,
धीरे धीरे सबई बिलाजे। अब बहन हम महाराज जय हैं तो एक दिन तो देखो कई पक्षियन की प्रजाति खत्म हो गई है ना।
हाँ खत्म होती जा रही है।
खत्म हो जाए, हो ही रही बहन जो ही तो
हाँ
तो धीरे धीरे सबई बिलाजे जो ना उन्हें समारो। नीड़ गौरैया को उजार के घर से हुए निकारो। और बहन अगलो छंद देखें कि इतनी तिसना बड़ी के भैया डांगन में लो घुस गए।
हाँ बिल्कुल सही सांची है।
इतनी तिसना बड़ी के भैया डांगन में लो घुस गए। बापोती सब जगह जान के बिरछन लो पे बस गए। अब देखो बहन हम और पढ़ा थे ना अखबारन में ये के पेड़न को काट काट के और उन पे होटलें और रेस्टोरेंट
हाँ हाँ काट के जंगल, हाँ ऐसे
मकान होटलें बस
बना रहे हैं ना बहन।
सब बन रहे हैं।
चारों तरफ।
हाँ बिल्कुल सही कह रही
हाँ बिल्कुल,
तो बापोती सब जगह जान के बिरछन लो पे बस गए।
हो।
बे अब किते बसेरो कर बे हमने डेरा डारो। नीड़ गौरैया को उजार के घर से हुए निकारो। और बहन अंतिम छंद है।
हाँ स्वागत है।
हाँ सुनाओ बहन,
हाँ
चुनत खेत से दो दाने तो, चुनत खेत से दो दाने तो रक्षा सोई करत हैं। बैठ खूंटियों पे फसलन से इल्ली कीट चुगत हैं।
बिल्कुल सांची कह रही हो।
बिल्कुल सही कह रहे हैं,
जे मानुष के परम हितैषी, जे मानुष के परम हितैषी मित्र जान पुचकारो।
हाँ पुचकारो
इनको संरक्षण करके तुम पर्यावरण सुधारो, भैया पर्यावरण सुधारो, भैया पर्यावरण सुधारो।
सुधारो अपना, सही बात है।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बहन, आपने बहुत बढ़िया kavitayen बना।
अच्छो पर्यावरण पे से अच्छी आपने kavita पढ़ी।
और बहनों, अब फिर से चलाते हैं हम श्रीमती गीता दुबे बहन के पास। बहन, अब का सुना रही हैं आप श्रोताओं को?
तो अब तो हम सब अपनी बहनन भैयन को और जो पक्षियां नहीं के ऊपर, क्योंकि पक्षी बिल्कुल विलीन कर रहे मनुष्य ने, मनुष्य को केवल काम मिटावो ही है।
हाँ हाँ हाँ, सही बात है बहन।
पक्षी पक्षियन को, पेड़ पौधन को, पहाड़ पौधन सब मकान बना के सब उन, हाँ
हाँ सही बहन है, सही कह रही हैं आप, और बहुत समझदारी से काम लेवे की जरूरत है।
जरूरत है। तो हम अपने पक्षियन की संरक्षण पे बार बार चेतावनी दे रहे बहनन भैयन को कि पक्षियन को बचाएं, जानवरन को बचाएं, जल संरक्षण, जल बचाएं, सब बचाएं, पेड़ पौधा, नहीं तो आगे जीवन कठिन है मनुष्य को जीवन के लाने।
हाँ बिल्कुल ठीक बहन, बिल्कुल सही कह रही बहन, बिल्कुल बहन, एक दिन तो नष्ट ही हो जाए सृष्टि।
सब और का पक्षी ने रहे तो।
तो लियो बहन सुनो जा अपनी kavita संरक्षण पे कि जब आवे मेहमान काऊ के, जब आवे मेहमान काऊ के कि कागा खबर सुना रहे।
हाँ स्वागत है बहन। हाँ सही कह रही
जब
हाँ
बहन, बिल्कुल
आवे
बिल्कुल, पहले ऐसे ही होता।
बिल्कुल
हाँ
मेहमान काऊ के कागा खबर सुना रहे, और पंछन बिन हम रहना पाहे सूने से भय जा रहे।
बिल्कुल सही कही बहन, बिल्कुल सही कही बहन, रहना पाए
कि पंछन बिन हम रहना पाहे सूने से भय जा रहे।
रहना पाए सुने से भाई।
बिल्कुल।
कि घरे आओ गौरैया प्यारी,
हाँ
हाँ
कि घरे आओ गौरैया प्यारी तुम अंगना में खेलो।
सही है।
घरे आओ गौरैया प्यारी तुम अंगना में खेलो। वो चावर डरे बाजरा पानी, चावर धरे बाजरा पानी ई अंगना में जेलो।
सही है बहन,
वो सही है।
के चावर धरे बाजरा पानी तुम्हें ई अंगना में जेलो।
सही है बहन।
नीलकंठ के दर्शन करके, नीलकंठ के दर्शन करके फूले नहीं समा रहे।
दर्शन कर। हाँ
और पंछन बिन हम रहना पाहे सूने से भय जा रहे। कि पंछन बिन हम रहना
सही है।
रहने पाए।
पाहे सूने से भय जा रहे। हमरे नाती पोतन लो तुम, हमरे नाती पोतन लो तुम करती खूब किलोले।
हाँ बहन।
हमरे नाती पोतन लो तुम करती खूब किलोले। और डार पे बैठे तोता मैना मिट्ठू मिट्ठू बोले।
सही है।
डार पे बैठे तोता मैना मिट्ठू मिट्ठू बोले। और बन्न बन्न के पक्षी बैठे, बन्न बन्न के पक्षी बैठे गाना सबे सुना रहे,
सही है बहन, गाना ही सब गाते जब वे बोलते।
सही है।
गाना सबे सुना रहे।
हाँ
और पंछन बिन कैसे रह पे हैं सूने से भय जा रहे।
सुने से भाई जा रहे हैं।
कि हम बेने हरो पंछन बिन कैसे रह पाए
कैसे रहे हैं?
सही है, सही है बहन।
बतावा, पक्षी नहीं से तो अपनो जीवन जोड़ो। कि पंछन बिन हम कैसे रह पे हैं सूने से भय जा रहे। कोयल कूक सुना है ना तो, जब तक कोयल कूक ना सुना है, कोयल कूक सुना है ना तो सावन सूनो लग है।
हम्म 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 हम्म
बड़े बूढ़े पुराने अपने आदमी बुंदेलखंड के
क्या गए हैं।
हाँ
भी तो यही से सब पहले समझाते सब चीजें, यही से उनने कि अब सावन आ रहा, कोयल बोल रही, पपीहा भी हो रहा है गर्मियन में।
हाँ सही सही कही बहन, कोयल बोला सही है। हम्म
कोयल कूक सुना है ना तो सावन सूनो लग है।
और पपीहा ना बोले, और पपीहा ना बोले तो मेघदूत ना जग है।
और पपीहा ना बोले। हाँ सही है,
सही हाँ, सही
पपीहा प्यांग प्यांग प्यासो ना बोले तो जल ना बरसा है, मेघदूत ना आए।
जलने बरसे हैं।
सही।
हाँ
कि और पपीहा ना बोले तो मेघदूत ना जग है। दूर दूर से बदरा इनको, दूर दूर से बदरा इनको, पानी सो बरसा रहे।
हाँ
अपने पंछियन के लाने बादर बदरा कारी बदरियां ले लेके आ रहे कि हमारे पक्षी प्यासे हैं, पपीहा बोल रहे पीऊं पीऊं तो पानी बरसा रहे। कि दूर दूर से बदरा इनको, पानी सो बरसा रहे। और पंछन बिन हम रहना पे हैं, सूने से भय जा रहे। कि बेने पंछन बिन हम रहना पे हैं, सूने से भय
सुने से भाई
सुने सुने जा रहे,
जा रहे। और गीता इन बिन रहना पाहे, गीता इन बिन रहना पाहे, जे दुख हमें सता रहे।
जे दुख
कि गीता इन बिन
सही है बहन,
हैं।
रहना पाहे, जे दुख हमें सता रहे।
हाँ
और जब आवे मेहमान काऊ के, कागा खबर ले आ रहे।
हाँ
बिल्कुल सही।
जब आवे मेहमान काऊ के, कागा खबर ले आ रहे। और पंछन बिन हम रहना पाहे, सूने से भय जा रहे। कि पंछन बिन हम रहना पाहे, सूने से भय जा रहे।
सूने से भाई जा रहा है।
तो देखो बहन, गीता बहन ने तो अपनी चिंता दर्शा दी अपनी kavita के माध्यम से कि भविष्य में अगर पक्षी ना रहे तो मनुष्य को जीवन भी संकट में पड़ रहे है।
बहुत नौनी में
कैसे सबको जीवन एक दूसरे से जुड़ो है।
बिल्कुल
जुड़ो है।
और बहन ई अच्छी रचना के लाने, अच्छे संदेश के लाने आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ठीक कह रही हैं आप।
और अब बहन हम फिर से चलते हैं श्रीमती आशा श्रीवास्तव बहन की तरफ। तो बहन आपका सुना रही।
हम सोई सुना रही है कि क्या पंछी जब हमारे थे बचे नहीं है, सो आंखें तरस गई उनको देखे देखो। अब ने तो कोयलिया गाना सुनाए दिखा थे, ने कबूतर दिखे, उनने अपने तोता मिट्ठू दिखे, जो बच्चों को अपन कहने लगाते कि तोता दिख रहा हो भैया देखो, उनके जूठे बेर खाओ, जूठी बीही खाओ
हाँ आओ
और का
है। तो अब आंख, हाँ सुआ कटे
सुआ कटेल कत्ते कत्ते मीठी ज्यादा हुई
यही होती बात है सब,
मीठे ज्यादा मीठे रहते
है।
यही बिल्कुल ठीक कह रही
सही है,
हैं, तो बे सुआ हुआ तो अब दूर चले गए, तो आंखें अब हमारी तरस गई हैं,
हैं आप।
हाँ
वही के पैसे अपनी आंखें तरस गई हैं।
सही है बहन,
kavita हम लिखी है सो पढ़ रहे हैं।
स्वागत है बहन।
तरसन लागी अखियां अपनी, तरसो पूरो गांव।
हम्म हम्म
तरस गई हैं अखियां अपनी, तरस गो है गांव।
हम्म
तोता मैना दिखता ही नैया, तोता मैना दिखता ही नैया, और कबूतर ठाव।
हम्म हम्म
पहले कबूतरों के ठाव बने रहते, अब वे दिखता ही नैया, और कबूतर ठाव।
हम्म हम्म
बंदर के ने हुए तमाशे। अब पहले आ जाते बंदर ले लेके नचा रहे, उनने का बच्चों को किलकारी मार रहे, हंस रहे हैं। बंदर के ने हुए तमाशे, नीम निमोरी छाँव। बड़े नीम के पेड़ के नीचे बंदर को नचाते, तो मोड़ा मोड़ी अपने जाके खूब तमाशो देखते।
हम्म
नीम पंछी डारन पे अब नैया। अब देखो कोनो भी पेड़ देखो तो पंछी डारन पे अब नैया, नैया उनके ठाव।
हम्म
भोर भये से सोन चिरैया अंगना अंगना डोले।
हम्म
अब सोन चिरैया ढूंढ रही है कि हमारे ठाव कहाँ गए।
हम्म
सो भोर भये से सोन चिरैया अंगना अंगना डोले, आंगन में अपनो बनो घोंसला, बीच बीच में ढूंढे कि हमारा घोंसला कहाँ गो। सूखे ताल तलैया झरना, धीरे धीरे सूखे ताल तलैया झरना, हैंड पंप मोह माए ठाणे। प्यासे पंछी दर दर भटके, कहाँ गए बेठाओ। अब पंछियों को पानी के लाने जगह जगह
हाँ,
भड़कने बढ़ाओ,
ढूंढने पड़ रहा है कि हमारा ठाव
भटक रहे बेचारे
भटक रहे हैं।
कहाँ है।
भूखे प्यासे कर रहे।
कि प्यासे पंछी दर दर डोले, कहाँ गए बेठाओ। और तरसन लागी अपनी अखियां, तरसो पूरो गाँव। तोता मैना दिखता ही नहीं और कबूतर ठाओ।
बहुत बढ़िया।
ऊपर से छींको लटकाओ।
बिल्कुल साची है बहन।
अब भैया एक तो एक अपने उपाय करने पड़े हैं।
हाँ
घर घर में एक पेड़ लगाओ, ऊपर से छींको
सही कही,
ठीक है, हाँ बिल्कुल
लटकाओ हैं।
सही कही बहन।
सही कह रही बहन आप।
और हर घर में एक पेड़ लगाओ, ऊपर से छींको लटकाओ, पानी भर के धरो कसोरा, बचा सका तो बचा लो भैया, पंछी बिन सूनो है गांव।
बहुत बढ़िया।
है पूरो गांव सूनो है, तो अगर बचा सको तो बचा लो भैया, पंछी बिन सूनो है गांव।
हाँ, गाँव।
कंक्रीट की सड़कें बन गईं, पूरे पेड़ काट काट के कंक्रीट की सड़कें बन गईं, हमसे दूर भई हरियाली, हरियाली तो दूर हो गई।
हाँ।
प्रदूषण इतनो बढ़ गो है, पंछी छोड़ गए हैं डाली। अब हवा पानी में जहर घुलन लगो है, तो पंछी छोड़ गए हैं
सही है बहन।
भग गए बेचारे सब।
डाली। तो भैया उपाय है, फिर से इनको लाने पड़े, नए पेड़ पौधे के ऊपर इनको बसेरो करने पड़े और फिर से इनको लाने पड़े।
सही है। हाँ।
कछु विचारो मन में भैया, कछु तो विचार करो, कछु विचारो मन में भैया, फिर से इनको घर में गौरैया लाने पड़े।
बहुत ठीक कह रही बहन आप। हाँ
आंगन बीच एक पेड़ लगाओ, बीच में छींको तुम लटकाओ। कि कल कल बहती नदियां अब तो सांस सांस को तरस रही हैं। जो नदियां ऐसी बह रही थी कि कल कल बहती नदियां अपनी सांस सांस को तरस रही हैं। हवा में घुल रहो जहर जो भैया, ईखों बाहर करने पड़े। हवा में घुल रहो जहर जो भैया, ईखों बाहर करने पड़े।
हाँ
फिर से आंखें शीतल हुई हैं, फिर से आंखें शीतल हुई हैं, फिर से मुंडेर पे पंछी बैठेंगे। इसलिए घर घर में एक पेड़ लगाओ, अपने पंछियों को फिर से मनाओ। बिना जो हमारी kavita हती
बहुत ठीक कही बहन आपने, बिल्कुल जो हो रहा अपने शहर गांव में बिल्कुल वही सब बहुत अच्छी सुनाई आपने।
बहन बहुत अच्छी रचना आपने सुनाई और समस्या को समाधान भी आपने अपनी रचना में बताओ, जब ये बहुत अच्छी बात है। और हम समझते हैं हमारी बहनें वैसे तो वे प्रयास कर ही रही, लेकिन प्रयास थोड़ी और तेज करने पड़े हैं अपन को, है
तेज करने पड़े हो।
तेज करने पड़े, जन जागरण बनाने पड़े अपन को
ना।
अब हम फिर से अपनी सरोजा बहन जो संचालन कर रही हैं उनसे दरखास्त करत हैं वे अपनी एक आध अपने भी सुनाए एक आध रचना जी में पंछियों को कछु उपाय मिल जाए और अच्छे अच्छे।
मिलके सब।
तो बिना आपको स्वागत है, सुनाओ आप एक रचना।
स्वागत है आपको, सुनाओ बहन।
धन्यवाद बहन। अब बहन देखो, आज से नहीं शुरू से ही पक्षी और मनुष्य को संग रहो है, है ना।
संग्रह है आओ
और पक्षी राज जटायु को तो मनुष्य जाति पे, नारी जाति पे इतना बड़ो एहसान है कि कभू
एहसान है,
एहसान है।
उतारो नहीं जा सकत।
कबहू नहीं उतारो जैसे सब सीता जी को हाओ जान बचाए रक्षा के लाने पंख काट दे थे।
हम सब जानत हैं कि उनने सीता जी की रक्षा के लाने अपने प्राण तज गए थे।
हाँ हाँ
तो वही को हमने अपनी रचना में स्पष्ट करो है।
अरे बिन्ना बहुत ही अच्छा करो आपने। हाँ,
सियाजू पे जब विपता आई, जटायु ने निज जान लगाई।
का
सियाजू पे जब विपता आई, जटायु ने निज जान लगाई। के रावण के संग करी लड़ाई, जान जोखिम में डारी है।
का बात है, बात
बूढ़े भय जटायु रावण उन पे भारी है। लड़ाई ठानी है, हार ना मानी है।
माँ
लड़ाई ठानी है, हार ना मानी है।
बहुत बढ़िया बहन, हमारी
और
बहुत अच्छी,
शिल्पा जी बहन देखो कैसी बढ़िया रचना सुना रही।
बहन आगे देखें।
स्वागत है।
सोच विचार करो ना तन कौ रावण को ललकारो। सोच विचार करो ना तन कौ रावण को ललकारो। पहुंच गए पुष्पक विमान पे और झपट्टा मारो।
मारो का बात है बिन्ना,
बिल्कुल ठीक है,
समझ से परे हो रही बात, के ते तुम राम प्रिया ले जात।
बहुत ही अच्छा।
के तन कऊ तुम्हें लाज नहीं आत, काय अधर्म की ठानी है।
ने आत हो, बहुत बढ़िया छंद है बहन जो। हाँ
दुनिया जो जानत के रावण पंडित ज्ञानी है। कौन लाचारी है मत गई मारी है। कौन लाचारी है के मत गई मारी है। सियाजू पे जब विपता आई, जटायु ने निज जान लगाई। सियाजू पे जब विपता आई, जटायु ने निज जान लगाई।
सोची है।
और आगे देखें।
बिल्कुल सांची, बिल्कुल ठीक कह रही हैं आप, मनुष्य
हाँ
हती
जाग नहीं रहा।
हाँ,
खड़गू के हाथन में पंख कतर डारे हैं। हती खड़गू के हाथन में पंख कतर डारे हैं। पक्षी राज गिरे धरनी पे बिन पंखन हारे हैं।
अरे है, अरे बहुत ही नोनो है
पहल अपनों कर तब निभाए, प्रभु खो जैसई सम्मुख पाए।
पाए।
उन्हें बेसब्री खबर सुनाए, दसानन करी मन मानी है।
पक्षी राज जैसो ना कौनऊ इत बलिदानी है, अंत घड़ी आई है, परम गति पाई है। बहन जब रावण ने उनके पंख कतर डाले तो वे धरती पे गिर पड़े और अंत में उनने अपने प्राण तज दिए,
हाँ, गिर पड़े हो, प्राण तज गए।
अंत अंत तक लड़त रही भी सीता जी
है ना। तो
हो
के लाने को देखो।
अंत घड़ी आई है, परम गति पाई है। सियाजू पे जब विपताई, जटायु ने निज जान लगाई। सियाजू पे जब विपताई, जटायु ने निज जान लगाई। और बहन आगे देखें,
हो, स्वागत है।
स्वागत है बहन, सुनाओ।
पंछियों के फर्ज निभाओ उनने अपनो गुइया।
गुइया सही,
पंछियों के फर्ज निभाओ उनने अपनो गुइया। हम उनकी रक्षा के लाने काए दुकाबे मुइया।
मुइया बहुत ही नोनो, बहुत ही नोनो
काए ना अपनो फर्ज निभाए, के जी से बेसंरक्षण पाए। मित्रता हम सोई तनक निभाए।
निभाए हो,
बहन उनकी मित्रता थी राजा दशरथ से, तो देखो
और क्या,
दशरथ से हो,
उनने अपने पुत्र वधु समझ के सीता जी के रक्षा के लाने अपने प्राण तज दिए, है ना।
रक्षा करी। हाँ, प्राण तज दे हो, कोई नहीं है हो,
मनुष्य के अलावा कोई नहीं है ऐसा दोगला, सब मनुष्य तो निभाते ही है।
मित्रता हम सोई तनक निभाए, चुनावे दाना दे पानी। पंछी ने जीवन से ऊपर परहित है जानी। बड़े उपकारी हैं, प्रेम अधिकारी हैं। बड़े उपकारी हैं, प्रेम अधिकारी हैं। सियाजू पे जब विपताई, जटायु ने निज जान लगाई। के रावण के संग करी लड़ाई, जान जोखिम में डारी है।
डारी है बहुत।
बूढ़े भये जटायु रावण उन पे भारी है। लड़ाई ठानी है, हार ना मानी है।
हाँ, हार नहीं मानी है बिल्कुल।
लड़ाई ठानी है, हार ना मानी है।
ठानी
लड़ाई ठानी है,
हाँ, सुनो बहन, हमारी
बहुत
हार ना मानी है।
शिल्पा बहन जी ने कैसी बढ़िया kavita सुनाई, कैसी बढ़िया रचना सुनाई उनने।
अच्छी
ऐतिहासिक मानस प्रवचन में राम में भी है, मनुष्य समझे तो समझो चाहिए, उन्हें संरक्षण करना चाहिए पक्षियन को।
इतिहास की रचना सुनाई नोनो लगो और का।
पक्षी होके भी कितनी जान गंवा दी उनने, कितने जी जान से लग गए वे।
बिल्कुल बहन।
और बहनों, यही के संगे आज की कवित्री गोष्ठी संपन्न भई। हमें पूरा विश्वास है कि आप सब भी पक्षियन के संरक्षण में, उन्हें बचावे में पूरा पूरा सहयोग दे हो। एक बार फिर से ई गोष्ठी में भाग लेबे बारी बहनन को हम धन्यवाद दे के उनको आपसे परिचय करा दें। श्रीमती गीता दुबे बहन, श्रीमती आशा श्रीवास्तव बहन और हम सरोजा शिल्पी। चलत चलत बस इतने ही कहें कि एक दूजे से जुड़ी है जा जीवन की डोर, एक दूजे से जुड़ी है जा जीवन की डोर, सृष्टि में सब जरूरी हंसा चिर्रू मोर।
डोर। वाह, बहुत अच्छी
और बहनों, यही आशा के संगे के फिर कोनो गोष्ठी में आप सबसे फिर से भेंट हुई है। सरोजा शिल्पी को आज्ञा दे। राम राम।
राम राम बिन्ना,
राम राम बहन, राम राम
राम
राम राम।
शिल्पी जी बहन आपको।
राम राम राम।